Good morning students. Yes बेटा, आज हम करेंगे हमारी एक्सरसाइज 11.4। तो फर्स्ट हम देखिए find the volume of each, आपको वॉल्यूम बताना है। हमें फर्स्ट एक बॉक्स दिया हुआ है जिसके अंदर सीट्स पड़ी हैं। इसकी जो लेंथ है वो 18 मीटर, ब्रेथ हमें बेटा 15 सेंटीमीटर एंड उसकी हाइट हमें 10 सेंटीमीटर दी हुई है बॉक्स की। तो आपको उसकी वॉल्यूम बतानी है। तो देखिए कैसे करेंगे। तो सबसे पहले बेटा लेंथ वॉल्यूम निकालने के लिए वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है length into breadth into height. Length कितनी दी हुई है हमें 18 सेंटीमीटर, ब्रेथ हमारे पास 15 सेंटीमीटर एंड हाइट है 10.5 सेंटीमीटर। तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए कैसे करेंगे। इसमें हम 18 की मल्टीप्लाई पहले बेटा 15 से करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव एट ज़ा फोर्टी फोर, फाइव वन ज़ा फाइव एंड फोर नाइन, then eight one ज़ा एट एंड वन प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा zero, eight plus nine seventeen, one carry and one and one two. अब टू सेवेंटी आ गई। अब उसकी मल्टीप्लाई करेंगे हम टेन पॉइंट फाइव से, तो ये two seventy multiply ten point five, point हटा के बेटा हम इसके नीचे लगा देंगे, मल्टीप्लाई डिवाइड बाय में टेन कर देते हैं, ठीक है। इस जीरो से ये जीरो कट हो जाएगी तो हम ट्वेंटी सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे वन जीरो फाइव से। तो अब कर दीजिए twenty one zero five multiply twenty seven, seven five ज़ा थर्टी फाइव एंड सेवन वन ज़ा सेवन, मल्टीप्लाई टू फाइव ज़ा टेन एंड टू वन ज़ा टू, तो answer is five three eight and two. तो हमारा वॉल्यूम कितना आ गया two thousand eight hundred thirty five. क्या आया बेटा इसका वॉल्यूम आया, ठीक है। कितना है volume two thousand eight hundred and thirty five cube centimetre. Cube centimetre क्या है इसका, इसका बेटा वॉल्यूम आया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखिए, नेक्स्ट वॉल्यूम निकालना है हमें बेटा इस बॉक्स की जिसका लेंथ हमें दिया हुआ है सिक्सटी सेंटीमीटर, ब्रेथ हमें फोर्टी सेंटीमीटर एंड हाइट हमें ट्वेंटी सेंटीमीटर दी हुई है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, कितनी वॉल्यूम दी हुई है बेटा हमें सिक्सटी सेंटीमीटर, तो इसका फॉर्मूला होता है length into breadth into height. Length थी बेटा हमारे पास सिक्सटी सेंटीमीटर, ब्रेथ थी हमारे पास फोर्टी सेंटीमीटर एंड हाइट है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, sixty multiply forty, zero two zero zero multiply four multiply zero zero, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, तो मल्टीप्लाई किया ज़ीरो ज़ीरो टू हंड्रेड, तो ये आ गया टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे विद ट्वेंटी, तो फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए इसकी ट्वेंटी के साथ, तो ये आ जाएगा zero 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 and zero. Zero की किसी भी डिजिट से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है ज़ीरो। टू की मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो, फोर टू ज़ा एट एंड टू टू ज़ा फोर, तो ये आ गया ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो answer is forty eight thousand cube क्या है सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसका जो थर्ड पार्ट है वो भी ऐसे ही करेंगे। ठीक है, अब देखिए सेकंड सम इसका। नेक्स्ट है बेटा सेकंड सम, इसको टेबल को कंप्लीट करना है। हमें क्या दिए हुए है, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट दी हुई है, हमें वॉल्यूम निकालनी है। तो इसे हम सिंपल ही निकालेंगे, देखिए कैसे। तो हमें दी हुई है बेटा length eight metre, breadth three metre and height seven metre. तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, volume is equal to length into breadth into height. Length है एट, ब्रेथ है थ्री एंड हाइट कितनी है सेवन। तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई सेवन, तो ट्वेंटी फोर की मल्टीप्लाई विद सेवन करेंगे तो सेवन फोर फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू कैरी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन एंड टू सिक्सटीन। तो answer is one hundred sixty eight cube volume, cube metre. Okay, अब नेक्स्ट पार्ट देखिए इसका। नेक्स्ट पार्ट के अंदर बेटा हमें लेंथ एंड ब्रेथ दोनों दी हुई है, हाइट हमें निकालनी है और वॉल्यूम पता है। तो देखिए कैसे निकालेंगे बेटा, हमें लेंथ सिक्स सेंटीमीटर दी हुई है, ब्रेथ हमें फोर सेंटीमीटर एंड वॉल्यूम हमें वन ट्वेंटी क्यूब सेंटीमीटर दिया हुआ है। हमें क्या निकालनी है, हाइट निकालनी है। तो सबसे पहले वॉल्यूम का क्या फॉर्मूला होता है, volume is equal to length into breadth into height. हमारे पास क्या है, वॉल्यूम है कितनी वन ट्वेंटी, लेंथ है हमारे पास सिक्स, मल्टीप्लाई ब्रेथ कितनी है फोर, हाइट हमें क्या करना है, निकालना है। देखिए one twenty is equal to six कितना आएगा ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई हाइट, हाइट को इधर रहने दीजिए और इसको उधर ले जाइए वन ट्वेंटी को, डिवाइड बाय में ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो देखिए फोर से मल्टीप्लाई कीजिए ट्वेंटी फोर से तो कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितने पे जाएगा ये, देखिए फाइव पे जाएगा, twenty four multiply five, four five ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव टू ज़ा टेन एंड ट्वेल्व, तो आंसर is ये फाइव पे जाएगा तो कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी। ठीक है, तो हमारी हाइट आ गई five centimetre is equal to height. तो हाइट कितनी आ जाएगी फाइव सेंटीमीटर। सेम जो इसके पार्ट्स हैं उसमें भी हम ऐसे ही निकालेंगे लेंथ एंड ब्रेथ। ओके, तो ये सब बेटा आप अपनी बुक के अंदर राइट करेंगे। Okay, thank you.